Hello and welcome to Cricmesh. दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने बात की थी रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के I P L twenty twenty three के स्क्वाड के बारे में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मुंबई इंडियंस के स्क्वाड के बारे में। मुंबई इंडियंस के स्क्वाड पे एक हम नज़र डालेंगे, आखिर उनकी स्क्वाड किस तरह की दिख रही है, कितनी स्ट्रांग है और क्या चेंजेस देखने को हमें मिले हैं। तो अगर मुंबई इंडियंस के स्क्वाड पे हम नज़र डालें तो बहुत ज़्यादा चेंजेस हमें देखने को नहीं मिले हैं ऑक्शन के बाद। जी हाँ, बट एक प्लेयर पे इन्होंने बहुत ज़्यादा ट्रस्ट दिखाया है, बहुत ज़्यादा खर्च किया है, वो है कैमरन ग्रीन, जो कि ऑलराउंडर है ऑस्ट्रेलिया के, फास्ट बॉलिंग ऑलराउंडर है और उन पे मुंबई इंडियंस ने सत्रह पॉइंट पाँच करोड़ खर्च किए हैं। ऐसा माना जा रहा है कि कैमरन ग्रीन जो है वो पोलार्ड के एक तरह से लॉन्ग टर्म रिप्लेसमेंट हो सकते हैं। चलिए बात करते हैं ओवरऑल स्क्वाड की। अगर हम बैटर्स की बात करें तो रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव, टिम डेविड, रमनदीप सिंह ये ऑलरेडी उसमें थे और निहल वधेरा जो कि एक बैटर्स में शामिल किए गए हैं। ऑलराउंडर्स की अगर हम बात करें तो Cameron Green, Dewald Brevis, Tilak Varma, Piyush Chawla और सैम सुमलानी। जी हाँ, इसमें कैमरन ग्रीन एक न्यू एडिशन है, साथ ही साथ पीयूष चावला को भी ऐड किया गया है। और कैमरन ग्रीन की अगर हम बात करें तो उन्हें सबसे महंगा उन्होंने खरीदा है अभी तक के मुंबई इंडियंस के इतिहास में। हालांकि आईपीएल में सबसे महंगे बिकने वाले खिलाड़ी सैम करन बन चुके हैं, बट कैमरन ग्रीन को भी सत्रह पॉइंट पाँच करोड़ में मुंबई इंडियंस ने खरीदा है। अगर हम विकेट कीपर्स की बात करें तो वो ईशान किशन है, ट्रिस्टन स्टब्स है और विष्णु विनोद, जिसमें ईशान किशन और ट्रिस्टन स्टब्स ऑलरेडी टीम में थे। इसके अलावा विष्णु विनोद को न्यू एडिशन के रूप में मुंबई इंडियंस ने शामिल किया है। अगर हम बॉलर्स की बात करें तो इनके पास फास्ट बॉलिंग की अब भरमार हो चुकी है। अगर हम बात करें फास्ट बॉलर्स की तो जसप्रीत बुमराह हैं, जोफ्रा आर्चर ऑलरेडी थे जो कि लास्ट ईयर नहीं खेल पाए थे, बट इस साल आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं क्योंकि ऑलरेडी वो फिट हो चुके हैं और इंग्लैंड की ओडीआई स्क्वाड में भी उन्हें शामिल किया गया है। इसके अलावा झाई रिचर्डसन को इन्होंने फिर से एक न्यू फास्ट बॉलर को खरीदा है। जैसन बेहरनडॉर्फ हैं, जो कि दोनों ही प्लेयर्स ऑस्ट्रेलिया के हैं और दोनों ही फास्ट बॉलर्स हैं। तो एक तरह से फास्ट बॉलर की अगर हम बात करें तो मुंबई इंडियंस के पास काफ़ी अच्छा स्टॉक हो चुका है। इसके अलावा राघव गोयल को इन्होंने खरीदा है, अर्जुन तेंदुलकर, कुमार कार्तिकेय, ऋतिक शौकीन, आकाश मधवाल, अरशद खान और ड्वेन जेनसन। इनमें मोस्ट ऑफ the players जो थे वो ऑलरेडी टीम में थे। इसके अलावा यानसन को फिर से इन्होंने ऐड किया है। ड्वेन यानसन है वो आप कह सकते हैं कि लास्ट ईयर भी थे, इन्हें रिलीज किया गया था और फिर से मुंबई इंडियंस ने इन्हें अपने स्क्वाड में खरीद लिया है। तो ये है मुंबई इंडियंस का स्क्वाड। अगर हम प्लेइंग इलेवन की बात करें तो इसमें कुछ चेंजेस हमें ज़रूर देखने को मिल सकते हैं I P L twenty twenty two के कंपैरिजन में। जो टॉप ऑर्डर है उसमें तो बहुत ज़्यादा चेंजेस हमें देखने को नहीं मिलेंगे। रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव आपको टॉप में ज़रूर दिखेंगे। ईशान किशन रोहित शर्मा के साथ आपको ओपन करते हुए भी दिखेंगे। जो मिडिल ऑर्डर है वो भी इनका काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो चुका है। मिडिल ऑर्डर में डेवल्ट ऑप्शन की अगर हम बात करें तो डेवाल्ड ब्रेविस हैं, तिलक वर्मा हैं, अब कैमरन ग्रीन भी आ चुके हैं। इसके अलावा ट्रिस्टन स्टब्स ऑलरेडी थे और लोअर मिडिल ऑर्डर में आप टिम डेविड को भी देख सकते हैं। तो ये एक तरह से इनके पास बहुत सा बहुत ज़्यादा ऑप्शन है। तो हो सकता है कुछ मैचेज में आपको डेवाल्ड ब्रेविस खेलते हुए नजर आए, कुछ मैचेज में आपको ट्रिस्टन स्टब्स खेलते हुए नजर आए। इन दोनों में शायद कोई एक प्लेयर खेलेगा। इसके अलावा कैमरन ग्रीन आपको खेलते हुए नजर आएंगे और टीम डेविड आपको एज ए फिनिशर के रूप में खेलते हुए जरूर नजर आएंगे। बॉलर्स की अगर हम बात करें तो आपको जसप्रीत बुमराह, जोफ्रा आर्चर साथ में खेलते हुए दिखेंगे पहली बार। और स्पिनर्स में आपको कुमार कार्तिकेय आपको दिख सकते हैं और ऋतिक शौकीन, जो कि लिमिटेड चांसेस मिले थे उनको लास्ट ईयर और उन्होंने अच्छा परफॉर्म किया था। तो ये प्लेयर्स हैं जो कि आपको प्लेइंग इलेवन में खेलते हुए नजर आएंगे मुंबई इंडियंस के लिए I P L twenty twenty three में। आप जरूर कमेंट कर सकते हैं कि आपको इनकी स्क्वाड कैसी लगती है, कितनी स्ट्रांग है। हमारे हिसाब से तो मुंबई इंडियंस की जो स्क्वाड है वो काफ़ी स्ट्रांग दिख रही है। अगर हम प्लेइंग इलेवन की भी बात करें तो उनके पास प्लेइंग इलेवन भी जो फर्स्ट चॉइस प्लेइंग इलेवन है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग दिख रही है। तो इनके चांसेस जो I P L twenty twenty three में है वो काफ़ी अच्छे हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करने वाले हैं दूसरी टीम के बारे में, दूसरी टीम के स्क्वाड को हम रिव्यू करेंगे। Thank you, bye bye.